माल को भाव नहीं है। मोदी जी ने बताया था माल को भाव देंगे, हमको चुना चुन के दो, हमने वही किया। अब ये बोल रहे हैं किसान तो अच्छे हैं, सब अच्छे हैं, यहाँ पर हमारे को भाव नहीं मिल रहा है। सोयाबीन को भाव क्या है सबको मालूम है, विदर्भ में क्या है क्या नहीं है, क्या भाव है। हमको खाने को मोहताज कर रही है सरकार, ये तो जान देने के लिए तैयार कर रही है लोग हमको, क्या करने का बोलो।
और महंगाई तो इतनी बढ़ गई, तेल राशन सब बढ़ गया है। डेढ़ सौ रुपये किलो तेल, चौंतीस रुपये शक्कर, मदद तो कुछ नहीं मिलती।
चुनाव में किसकी तरफ आप जाओगे, किसको वोट करोगे?
पंजे को, पंजे को।
हैं? बीजेपी भाव नहीं बढ़ा रहा?
नहीं ना, उनको ही उनके ही हाथ में सरकार है ना। माल भी हम हम निकाल के देते हैं उनको माल। हाँ, हमारे माल को भाव नहीं दे रहे तो हम क्यों वोट दें उनको, बीजेपी को?
खेती है हमारे पास, कुछ भी कब उसको भाव नहीं मिलता है। सोयाबीन निकाला डेढ़ पोता, कुछ भी नहीं।
हाँ, ये बीजेपी वाले ने बहुत महंगाई की, बाईस सौ साढ़े बाईस सौ रुपये तेल का पीपा हो गया। हाँ, हमारी सोयाबीन जा रही तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार, कपास जा रहा अड़सठ एकोणसत्तर में सात हज़ार में जा रहा। क्या हमारे को कुछ भी नहीं बचा ना।
कुछ नहीं बच रहा।
बीस बीस किलो कपास चुनने के लिए हमारे को दो सौ रुपये देना पड़ता, बीस किलो के हज़ार रुपये क्विंटल का हमारा इधर ही खर्चा हो रहा है।
एमएसपी की बात हो गई थी, एमएसपी के ऊपर ये गवर्नमेंट बराबर नहीं रही अपने मुद्दे पे। सेकंड वन, हमको बिजली नहीं मिलती। तीसरी बात है कर्जा माफ़ी का आया था, कर्जा माफ़ी का मुद्दा अभी तक सॉल्व नहीं हुआ। हमारे जो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस साहब थे, उन्होंने इसके बारे में दो चार बार आर्गूमेंट किया, विचार कर रहे, लिख रहे, विचार कर रहे, अभ्यास कर रहे, यही हुआ, अभी तक कर्जा माफ़ी नहीं हुई।
हम बीजेपी के बोले तो नहीं जाएंगे। हम जो हम हमारा जो फायदा करेगा, हमको दे भूखा मरने वाले को पानी पिलाएंगा, हम उसको वोट देंगे।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आज Maharashtra के यवतमाल में आया हूँ। यवतमाल जिला है और इस जिले में आने की सबसे बड़ी वजह यह है कि Maharashtra चुनाव में एक बड़ा मुद्दा है किसानों की आत्महत्या का मुद्दा। अगर हम सरकारी आंकड़े की बात करें तो साल 2024 में जनवरी से मई और जुलाई तक के आंकड़े की बात करें तो करीब साढ़े पाँच हजार किसान Maharashtra में आत्महत्या कर चुके हैं। और ये जो यवतमाल जिला है, ये जिला ऐसा जिला है Maharashtra का जहां पर सबसे ज़्यादा किसान आत्महत्या करते हैं। और अब तो अमरावती का जो पड़ोसी जिला है यवतमाल का, वहां पर सबसे ज़्यादा किसानों की आत्महत्याओं के मामले सामने आने लगे। ऐसे में हमने सोचा कि Maharashtra के यवतमाल चलते हैं और यहाँ के किसानों से बातचीत करते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या वजह है, क्या ऐसी मजबूरी है कि यहाँ का किसान इतनी ज़्यादा आत्महत्या कर रहा है। और यवतमाल के बारे में तो ये भी कहते हैं कि यहाँ पर हर दिन एक किसान मजबूर होकर आत्महत्या कर ही लेता है। सबसे ज़्यादा खेती यवतमाल में और अमरावती का जो बेल्ट है, यहाँ पर सोयाबीन और जो है कपास की खेती होती है। तो एक कपास के खेत में यहाँ पर मैं आया हुआ हूँ और कुछ लोग मुझे यहाँ पर काम करते हुए दिखे, तो मैंने सोचा कि इससे बेहतर क्या होगा कि कपास का खेत हो और यवतमाल के लोग हों तो इनसे इनके मुद्दे समझते हैं। और ये देखिए, ये कपास का पेड़ है और इस तरह से ये कपास यहाँ पर निकलता है और लोग इस कपास को चुनने का काम करते हैं। ये खेत किसका हुआ आप लोगों में से? कि आपका आपका खेत है ये? थोड़ा बातचीत करना चाहेंगे आपसे। Maharashtra चुनाव में किसानों का मुद्दा बहुत चल रहा है और यवतमाल में तो कहते हैं किसान बहुत ज़्यादा आत्महत्याएं करते हैं। यहाँ की खेती किसानी की क्या स्थिति है, थोड़ा बताइए, फिर चुनाव के बारे में थोड़ा आप लोगों से जानेंगे। क्यों, क्या वजह है कि यवतमाल के लोग, Maharashtra के किसान इतनी आत्महत्याएं जो है वो कर रहे हैं?
माल को भाव नहीं है, पहला मुद्दा है माल को भाव नहीं है। मोदी जी ने बताया था माल को भाव देंगे, हमको चुना चुन के दो, हमने वही किया। उन्होंने बोला, हमने वही किया, उनको वोट दिया था। अब बोल रहे फडणवीस को मुख्यमंत्री बनाया था उन- उन्होंने। अब वो ये बोल रहे हैं किसान तो अच्छे हैं, सब अच्छे हैं यहाँ पर, पर हमार हमारे को भाव नहीं मिल रहा है। सोयाबीन को भाव क्या है, क्या भाव है, सबको पत- सबको मालूम है विदर्भ में क्या है क्या नहीं है, क्या भाव है। हाँ, तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार भाव है। कपास को सात हज़ार भाव दे रहे हैं, छः हज़ार सात हज़ार ऐसा भाव दे रहे। क्या करने का?
जितना पैसा मिल रहा है सोयाबीन का और कपास का, ये पर्याप्त नहीं है।
ये तो परे भी नहीं है, मजदूरी हमको खाने को मोहताज कर रही है सरकार। ये तो जान देने के लिए, ये तो जान देने के लिए तैयार कर रही है लोग हमको। क्या करने का बोलो अभी।
अभी सरकार बहुत तरह के दावे करती थी Maharashtra में,
सब झूठ है, सब झूठ है ये। इस बार ये हम काश्तकार लोग हैं यहाँ पर, हमारा मजदूर है यहाँ पर, इनको अब इस साल इस बारे में इस साल इनको दिखा देंगे हम क्या करने का है। तो
नाराज है बीजेपी,
पूरा नाराज है। आप नाव मत, इनका नाम ही मत लो।
इतना यहाँ विदर्भ का किसान यवतमाल
मर रहा है यहाँ पर, यहाँ पर मर रहा है, परेशान है। बिजली नहीं रहती यहाँ पर, भाव नहीं है, हम ही भाव नहीं यहाँ पर, कुछ नहीं यहाँ पर। हाँ, हम ही दे रहे सिर्फ ये ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, मोदी आए थे यवतमाल जिले में, ये करेंगे वो करेंगे कर करके गए यहाँ पर, कुछ नहीं किया उन्होंने,
किसानों के लिए दस साल में सरकार ने क्या किया? Maharashtra की बीजेपी सरकार
कुछ भी नहीं किया, कुछ नहीं किया। काश्तकार की बिल्कुल यही है, बहुत परिस्थिति खराब है यहाँ पर,
कि अच्छा नहीं चल रहा, भाव नहीं मिल रहा। अच्छा
भाव नहीं है। आप देख लो, मेरे से क्या पूछ रहे हो, मैं तो काश्तकार हूँ, व्यापारी से जाके मिलो, क्या भाव दे रहे हैं ये? हाँ, कुछ नहीं दे रहे यहाँ पर। ये पाँच हज़ार छः हज़ार भाव दे रहे हैं, हमें भाव हमें भाव भी नहीं दे रहे अभी।
तो अभी ये बताओ, जब दस साल पहले दूसरी सरकारें थी Maharashtra में, तब अच्छा था किसानों का या बीजेपी के समय?
तब अच्छा था, तब अच्छा था, जब Congress का सरकार था तब अच्छा था। दस हज़ार भाव मिल रहे थे अब कपास को हमको, सात हज़ार रुपये सोयाबीन को भाव मिल रहे तब। अब नहीं है भाव, अब नहीं है भाव।
अब नहीं। लेकिन मैं ये जानना चाह रहा हूँ,
महंगाई कितनी बढ़ा दी इन्होंने, बहुत महंगाई बढ़ा दी।
खाने के हमारे लाले पड़ रहे अभी। खेती करेंगे क्या खाएंगे अभी हम, क्या करने का?
मतलब दिक्कत क्या है यवतमाल में आए दिन हर किसान यवतमाल का ये कहते हैं कि मैं मैं मेरी बात कहते हैं यवतमाल ऐसी यहाँ पे स्थिति है किसानों की, हर दिन एक किसान आत्महत्या कर लेता है, क्या वजह?
आत्महत्या कर रहे हैं रोज। सही है, वजह यही है महंगाई। महंगाई बहुत बड़ी वजह है यहाँ पर। भाव नहीं मिल रहा काश्तकार को, खाने को नहीं मिल रहा है। हाँ, सोलह सौ बत्तीस बाईस सौ रुपये तेल का पीपा हो गया अभी, क्या करने का? सोयाबीन को भाव है तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार।
तो अभी बीजेपी आ जाएगी फिर से सरकार में तो सही रहेगा, वादे तो बहुत कर रहे हैं लोग, या सरकार का परिवर्तन होना चाहिए?
सरकार का परिवर्तन होना चाहिए। हम तो Congress को वोट करेंगे, पहले किया था उनको हमने, पहले किया था, अब नहीं करेंगे।
बीजेपी को पहले वोट किए थे आप लोग,
किए थे किए थे पहले बीजेपी को वोट हमने सब लोगों ने किए थे। मेरा मजदूर वर्ग है, आप किसी से बात कर लो वो भी बताएंगे।
तो क्या बीजेपी ने किसानों के साथ धोखा किया?
बहुत धोखा किया, पीठ पे उन्होंने छुरा भोंका हमारे
किसानों के,
किसानों के। मजबूर कर रहे हैं ये आत्महत्या करने के लिए, ये सरकार मजबूर कर रहे हैं हमको
मतलब आप कह रहे हैं बीजेपी को, बीजेपी की सरकार Maharashtra के किसानों को आत्महत्या करने के लिए मजबूर,
आत्महत्या करने मजबूर कर रही है ये सरकार।
क्यों क्यों मजबूर हो रहे हैं, क्या दिक्कत हो रही है?
भाव नहीं हमका माल को, हमारे माल को भाव नहीं, हम पिकाते, हम दिन रात मेहनत कर रहे, हमारे माल को भाव नहीं दे रही है।
और बातें करते थे कि अच्छा भाव मिलेगा,
बातें तो बहुत बहुत कर रहे थे, मोदी जी आए थे ना यवतमाल को, तब बता बता रहे थे वो, हम ऐसा करेंगे, हम भाव बढ़ाएंगे, माल को भाव देंगे, सोयाबीन को सात हज़ार भाव देंगे, कपास को दस ग्यारह हज़ार भाव देंगे। कहाँ दे रहे हैं? दे रही नहीं भाव, ये भाव नहीं मिल रहा है।
भाव नहीं मिल रहा है। अब की बार सरकार
इस बार सरकार Congress की, बीजेपी को नहीं देंगे हम।
नहीं दोगे बीजेपी?
नहीं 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 नहीं, कोई नहीं देगा इधर बीजेपी को वोटिंग।
ठीक है, और भी बहुत सारे लोग इधर मौजूद हैं आज जो कपास चुनने का काम कर रहे हैं, इनसे बातचीत करते हैं और समझते हैं। थोड़ा आप लोगों से बात करेंगे फिर और पीछे जाएंगे। आप, मैं जा रहा हूँ, आप बताओ थोड़ा। आप, अरे सुनिए तो थोड़ा, आप तो बताइए, आइए। क्या नाम हुआ आपका?
राजू चौकनी, राजू ज्ञानेश्वरराव चौकनी।
क्या यवतमाल में किसानों के क्या मुद्दे हैं आपकी बार के चुनाव में? ये चुनाव किसान कैसे देख रहा है?
इसने इन्होंने है ना, इन्होंने आश्वासन दिया है, हम आएंगे कपास को बारह हज़ार रुपये भाव देंगे, सोयाबीन को सात हज़ार रुपये देंगे।
थोड़ा ऐसे बोल। हाँ।
अभी हमारी सोयाबीन जा रही तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार रुपये में, खर्चा आ रहा साढ़ा तीन हज़ार रुपये, सोयाबीन हो रही तीन पोती चार पोती। क्या करेंगे, आत्महत्या नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? ये दे रहे हमारे को दो हज़ार रुपये, हाँ, काश्तकारों को, वो भी कौन से महीने में मिलते कौन से महीने में नहीं मिलते। तीन महीने चार महीने में दे रहे दो हज़ार रुपये। हमारी औकात क्या है, एक रुपये से रोजंदारी से है क्या काश्तकारों की?
हम रात भर दिन भर काम करते और इधर की लाइन बोले तो हम माफ़ किए बोलते लाइन। दिन भर लाइन जाती है, रात को लाइन आती है, काश्तकार रात को वलिक कर रहे हैं।
मतलब आप कह रहे हैं बिजली यहाँ चली जाती है, आती नहीं है।
चली जाती है, दिन भर नहीं आती, रात को आती आठ बजे, आठ का आठ बजे आती है, हमारे को रात को पानी देना पड़ रहा है।
मैं बे समझना चाहूँ बीजेपी ने किसानों के लिए क्या किया? वादे तो बहुत किए थे 2014 में।
बीजेपी ने ये किया था ना वादे, लाइन तुम्हारे को माफ़ करेंगे, माफ़ किए उन्होंने। लाइन दिन भर रहती नहीं, रात को आती आठ बजे, आठ बजे हमारे तो वलिक करना पड़ता खेत में का।
तो चुनाव में अब की बार किसान किसकी तरफ जाएंगे, बीजेपी या और Congress की तरफ?
हम तो Congress को वोट देंगे।
अच्छा,
हाँ, ये बीजेपी वाले ने बहुत महंगाई की, बाईस सौ साढ़े बाईस सौ रुपये तेल का पीपा हो गया। हाँ, हमारी सोयाबीन जा रही तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार, कपास जा रहा अड़सठ एकोणसत्तर में सात हज़ार में जा रहा है। क्या हमारे को कुछ भी नहीं बच रहा ना। बीस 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 किलो कपास चुनने के लिए हमारे को दो सौ रुपये देना पड़ता बीस किलो के, हज़ार रुपये क्विंटल का हमारा इधर ही खर्चा हो रहा है।
कुछ नहीं बच रहा,
और वो खाद लाते हम अटा दा वीरा लाते, वो पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये थैली हो गई।
खाद का अलग है, तो इसलिए नाराज हैं किसान, हम्म?
हाँ। हम्म हम्म, बहुत नाराज़ है। इन्होंने वादे किए बहुत बड़े बड़े, हम ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, ये कुछ भी नहीं कर रहे।
कर नहीं पाए।
हाँ, कुछ वादे दे रहे।
ठीक है, इधर बैठे ये थोड़ा बातचीत करें। आप सब सारे एक साथ ही हैं खेती किसानी वाले हैं? आप बताओ, एक मिनट बैठे हुए हो, क्या नाम हुआ आपका?
काशीनाथ पवार।
तो ये खेती कर रहे हैं आप, हैं?
आप खेती कर रहे हैं? हाँ।
क्या मुद्दे हैं Maharashtra के किसानों के, क्या मुद्दे हैं?
मुद्दे बोले तो जो हम खेती में सवेरे से शाम तक काम कर रहे, उसका मेहनत का फल नहीं मिल रहा। हम भूखे मर रहे, भूखे प्यासे मर रहे। एक खेती के लिए वो ये जो है हम पैसे लेते ब्याज से, वो फेरना मुश्किल है। ये जो बाया लोग रहते हमारे खेत में, जो मजदूर लोग हैं, हमारी परेशानी में है। अभी तक Congress ने हमको ये जो इंदिरा गांधी ने अभी तक हमको सब दिया था, माफ़ी, कर्ज माफ़ी जो कुछ मिलता था अभी तक हमको अभी कुछ नहीं दे रहे। हम सवेरे से शाम तक काम कर रहे, लेकिन उसका फल नहीं मिल रहा हमको। हम ये अभी तक हम उनके पीछे थे, अभी इस साल हम उनको मदद नहीं करेंगे। इनका हमारा ये उन्होंने बहुत वादे किए थे बीजेपी।
<clears throat> ये बताइए, आप खेती करते हैं और बीजेपी ने 2014 में किसानों के लिए बहुत वादे किए थे, तो वादे पूरे हुए?
हाँ, बिजली का प्रॉब्लम है पूरा, एक भी नहीं हुआ। बिजली नहीं आती, बिजली का प्रॉब्लम है, मजदूर का प्रॉब्लम, जो हम का मेहनत करते हमको फल नहीं मिल रहा उसका। ये कपास जो है दस हज़ार कम से कम दस हज़ार होना तो हमको छः छः सात हज़ार मिल रहा, वो आधे पैसे तो उसमें चल रहा जा रहे, तो हमको क्या मिलेगा खेती वाले को? भूखे प्यासे वो हम जानबूझ के वो मरने के टाइम पर आते।
प्रोत्साहन दे रहे हमको मरने के इसमें जा, जाने के लिए।
बीजेपी।
बीजेपी।
और वो कहते थे कि हम जो है भाव देंगे आपकी फसलों का, कपास और सोयाबीन का,
और तीन हज़ार रुपये अभी तक भाव तीन से चार से इसमें बीच में चल रहा है ये सोयाबीन का भाव। अभी तक खाली वादा किया, कुछ नहीं मिल रहा,
कुछ मिला नहीं।
कुछ नहीं, कुछ नहीं। भाव ज़्यादा काश्तकार कम से कम छः सात हज़ार तो सोयाबीन को भाव होना कम से कम।
यहाँ इस क्षेत्र के लोग आत्महत्या बहुत कर रहे हैं किसान, क्यों, क्या वजह है ये समझना चाहूँ तो।
ये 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 वजह बोले तो इन्होंने अगर हमको खेती वाले को जो अगर सही सलामत ये पैसा अगर दिए तो काम करेंगे भाई। तो खाली वादे करते, वादे करने से नहीं होता ना, वादे कर
नहीं, किसान आत्महत्या क्यों कर रहा है Maharashtra का?
बोले तो ये ये यही वजह है, पैसा नहीं मिल रहा है ना, जो हम मेहनत करें उसका फल नहीं मिल रहा तो क्या काम का।
पैसा नहीं मिल रहा। तो ये अब की बार फिर बीजेपी के साथ जाएंगे आप लोग?
हम बीजेपी के बोले तो नहीं जाएंगे। हम जो हम हमारा जो फायदा करेंगे, हमको दे भूखा मरने वाले को पानी पिलाएंगा, हम उसको वोट देंगे।
तो बीजेपी कह रही है वो सब कुछ ठीक कर रहे हैं, ऐसी बातें करते
अरे नहीं नहीं, खाली वादे कर रहे, मिल रहे, कुछ नहीं मिल रहा ना। खेती वाले का, मजदूरों का फायदा होने को ना, गरीबों का, सुशिक्षित बेकार का बहुत लोग पड़े अभी एम ए बी वाले भूखे प्यासे मर रहे, चोरियाँ कर रहे, क्या करेंगे, नौकरियाँ नहीं, कुछ नहीं। खाली बोलने से नहीं होता ना, करने को होना ना कुछ ना कुछ।
हैं। बीजेपी ने मतलब कुछ नहीं किया।
हाँ, अभी तक तो क्या है, अभी खाली वो बोल रहे खाली।
तो अब की बार किधर जाएंगे चुनाव में, किसकी तरफ,
या सभी लोग कैसा है, मजदूर लोग, गरीब काश्तकार लोग जो उनको मदद करेंगे उसके तरफ जाएंगे भाई।
क्या लग रहा है?
क्या बोले तो Congress की तरफ के लोग जो है ऐसा जब से चल रहा है वही पुरानी अच्छे आदमी है बोलते हैं।
Congress ठीक।
हाँ, Congress ठीक है।
और लोग थोड़ा इधर बैठे हुए हैं, इनसे बातचीत करते हैं, इनके क्या मुद्दे हैं। ये आ रहे आ रहे उधर भी आ रहे। <clears throat> क्या नाम हुआ आपका? एक मिनट, आइए आइए, ये खेत में भी थोड़ी दिक्कत होती है। आप भी खेती किसानी करते हो हैं? क्या माहौल है आपकी बार चुनाव का, थोड़ा बताइए, किसान किसकी तरफ जा रहे हैं?
किसान किसान Congress के तरफ जा रहे हैं। बीजेपी को मतदान किया था हमने पहले, बीजेपी को चुन के लाए, लेकिन हमारे को कपास को भाव नहीं दे रहे, सोला सोयाबीन को भाव नहीं दे रहे। अभी क्या करने का?
ये बातें तो करते हैं कि दे रहे हैं
बातें तो बहुत करते हैं वो, हम सोयाबीन को भाव देंगे, कपास को भाव देंगे, लेकिन वो खोखले वादे करते हैं, झूठे वादे करते हैं बीजेपी।
बीजेपी। ये यवतमाल है, मोदी जी यवतमाल में आए थे, मन की बात किए थे, बोले थे किसानों को सब कुछ देंगे, जिसके हकदार किसान हैं उनका दुख दर्द खत्म करेंगे। ऐसा कुछ हुआ इन दस साल में?
नहीं ना, कुछ भी नहीं हुआ ना, कुछ भी नहीं हुआ ना।
आत्महत्या करने को क्यों मजबूर हो रहे हैं किसान?
हमारे हमारे काश्तकार को भाव ही नहीं दे रहा है ना, भाव नहीं दे रहे हमारे को कुछ ये नहीं हो रहा, फ़ायदा नहीं मिल रहा का, काश्तकार को, करके आत्महत्या कर रहे लोग।
तो अब की बार चुनाव में किसकी तरफ
अभी Congress के तरफ। हाँ।
तो ये देखिए किसानों की जो समस्याएं हैं वो आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये कपास का खेत है और इनका ये कहना है कि खेती में ही इतनी लागत आ जा रही है कि ये इनका घर चलना मुश्किल हो जा रहा है। और ये खेत है कपास का, बहुत सारे लोग अभी इधर मौजूद हैं, इनसे बातचीत करते हैं और किसानों का जो मुद्दा है वो लगातार समझते हैं कि क्या <clears throat> मुद्दे चल रहे हैं। आप थोड़ा आएंगे इधर? क्या नाम हुआ आपका?
मंगेश काळे।
Maharashtra में किसानों के क्या मुद्दे हैं? हम सोचे कि चलो समझते हैं खेत में चल के लोगों से, खेती किसानी करने वाले लोगों से, किसान Maharashtra का क्या सोच रहा है?
सोच रहा है मतलब अभी आपको एक मुद्दा हो तो बता सकते सर। हम लोग तो पहले से बहुत परेशानी में हैं। एमएसपी की बात हो गई थी, एमएसपी के ऊपर ये गवर्नमेंट बराबर नहीं रही अपने मुद्दे पे। सेकंड वन, हमको बिजली नहीं मिलती। तीसरी बात है कर्जा माफ़ी का आया था, कर्जा माफ़ी का मुद्दा अभी तक सॉल्व नहीं हुआ। हमारे जो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस साहब थे, उन्होंने इसके बारे में दो चार बार आर्गूमेंट किया, विचार कर रहे, लिख रहे, विचार कर रहे, अभ्यास कर रहे, यही हुआ। अभी तक कर्जा माफ़ी नहीं हुई, वो बात अलग है, कर्जा माफ़ी नहीं हुई अलग बात है। एमएसपी प्राइस के हिसाब से हम लोगों को रेट नहीं मिल रहा। एक्चुअली हमारा लागत खर्चा बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। मतलब अभी सब आपको मालूम होगा इसेंशियल कमोडिटीज़ हर इसमें बढ़ी हुई है। दो सौ रुपये के करीब दाल, जो अपन तुअर की दाल खाते, वो दो सौ रुपये के करीब गई है। अभी लेबर को भी वाजबी है, वो भी उनको भी नहीं बोल सकते अपन। तेल बढ़ा हुआ है, ये तो इसेंशियल कमोडिटीज है, गवर्नमेंट का इसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। 2014 के मतलब जो भी वादे थे उसमें एक परसेंट भी ये लोग खरे नहीं उतरे।
बीजेपी वाले
अब मैं बोल नहीं सकता, लेकिन आपको भी मालूम है केंद्र में कौन है, स्टेट में कौन है, उसके हिसाब से। और ये जो आत्महत्या है, तो आत्महत्या में तो हम लोगों ने महारत हासिल किया हुआ है Maharashtra में, पूरे Maharashtra के अंदर। वैसे तो विदर्भ आत्महत्याग्रस्त है, लेकिन जिला यवतमाल सबसे टॉप है। अभी अक्टूबर का रिकॉर्ड परसों लोकमत में आया, इक्यावन लोगों की अक्टूबर के अंदर आत्महत्या हुई है। तो अभी ये सब चीज़ें हैं।
मतलब वादे किए बीजेपी ने लेकिन पूरे नहीं किए, लोग आत्महत्या को मजबूर हो रहे हैं।
और वादे किए, मजबूर हो रहे, मजबूरी में करना पड़ रहा है ना सर। जैसे अभी मैंने तीन एकड़ सोयाबीन लगाया था अपने खेत में, मैं तो अभी यहाँ कपास चुनने को आया खेत में, भैया के खेत में आया मैं। तो जो तीन एकड़ में मेरे को डेढ़ बोरा सोयाबीन हुआ, डेढ़ बोरा, वन एंड हाफ। अभी उसका जो एमएसपी जो बात हो गई थी वो कम से कम साढ़े चार हज़ार रुपये रेट बोल रहे थे ये लोग।
उसकी खरीदी है पैंतीस सौ बत्तीस सौ से। अभी आप बताओ मेरे को मेरे को एक तो एक बाजू से ये नहीं, प्रोडक्शन नहीं है, लेबर खर्चा लग गया, बियाना लग गया, मेरा तो सब लग गया, लेकिन उसके हिसाब से मेरे को आउटपुट कुछ भी नहीं है ना। अभी मैंने, मेरे पांच लोगों की फैमिली है, हम तीन एकड़ खेत है, कैसा चलाने का आगे का पैसा तो लगेगा ना चलने के लिए।
सरकार की तरफ से कोई उचित ना दाम मिल रहा है ना मदद मिल रही है।
ये दाम नहीं मिल रहा अभी तक। मैंने उसका रिपोर्टिंग किया हुआ है, किसका, बीमा कंपनी वाले को, उसका कोई एजेंट मेरे पास आया नहीं। दो बार किया रिपोर्टिंग, एक बार आके गया, दूसरी बार आया ही नहीं। उसके बाद में गवर्नमेंट के तरफ से कुछ हम लोगों को पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये अनुदान मिलने वाला था हेक्टेरी, उसके हिसाब से वो हमारा सामायिक सात बारह है, उसमें भी उन्होंने अट लगा के रख दिया, तो वो पैसे भी अभी तक पहुँचे नहीं, नहीं पहुँचे, नहीं पहुँचे। बाकी लोगों के बढ़ गए जिसका सिंगल सात बारह है, लेकिन जो लोग सामायिक है उनके अभी तक नहीं पहुँचे। मेरे गांव में किसी को भी नहीं।
अच्छा ये बताइए, मैं जानना चाह रहा हूँ कि पहले आप लोग बीजेपी के साथ थे?
बीजेपी के साथ थे मतलब हम लोग न्याय के साथ थे पहले से। अभी बीजेपी वालों ने ऐसे दावे किए थे कि यानी हम लोगों को भी लग रहा था कि हमारे बच्चों का भी भविष्य है, आगे चल के इनका भी कुछ फ्यूचर होगा, हम लोग कुछ कमाएंगे तो इनको अच्छे से पढ़ाएंगे, ये वो बातें हर आदमी की रहती है, आपकी भी होंगी। तो हिसाब से हम लोगों ने प्लानिंग करके बीजेपी के पीछे हम लोग गए थे दो टर्म। अभी उसमें कुछ आउटपुट ही नहीं है हमको। उसमें रोड्स का डेवलपमेंट दिख रहा, ये हमारा रेलवे प्रोजेक्ट है यवतमाल में दो हज़ार बीस का, ये दो हज़ार का, दो हज़ार चौबीस चल रहा सर, अभी तक नहीं हुआ वो।
और ना खेती किसानी के लिए कुछ कर
खेती किसानी का मतलब ही वही है, हम लोग बेरोजगार है। अभी देखो इसमें ये कितने लड़के हैं यहाँ पे, ये कपास चुनने को आए, ये लड़का भी ग्रेजुएट है, कुछ भी इसको दस बारह हज़ार की नौकरी भी नहीं है यहाँ पे अवेलेबल, आना पड़ता है यहीं पे। तो ये सब चीज़ें हैं,
ये सारी दिक्कतें इधर किसानों में हैं।
है।
मैं थोड़ा इधर भी लोगों से बातचीत करता हूँ कि क्या मुद्दे हैं।
हाँ, बात करो, बात करो।
थोड़ा रुकिएगा, आपसे भी बातचीत करना चाहता हूँ। क्या नाम हुआ आपका?
अभिजीत भोयर।
क्या करते हैं आप?
खेती।
कैसा चल रहा है अभी इधर?
हाँ, तो चल रहा तो बहुत बुरा, क्योंकि कैसे हमारे यहाँ पे सभी लोग हम खेती कर रहे, खेती में कुछ परोटता नहीं, कुछ उड़ता भी नहीं, क्योंकि खेती को बहुत ज़्यादा खर्चा है, उस हिसाब से भाव नहीं, और मजदूरी बहुत बढ़ गई है। अभी तीन एकड़ में पंद्रह क्विंटल कपास होगा, साठ सत्तर हज़ार रुपये उसको लागत है, फिर कैसे पचास साठ हज़ार रुपये महीने अभी ब्याज से निकाले है, फिर बचेगा क्या? भाव है सात हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये। अभी पंद्रह क्विंटल में वो घर चलाऊँ या उन ब्याज दरों का पैसा दूँ, ये दिक्कतें बहुत सामने आके खड़ी हो गई हमारे। अभी इसके बाद कोई दूसरा उत्पन्न होता नहीं, क्योंकि उन्होंने बिजली दी है तो दिन में बंद है, नाइट में काम करना पड़ता बिजली का, वो भी कभी नाइट भर एक घंटा चलता, बाद में फ्यूज उड़ जाता, कि और बहुत दिक्कत आती, लाइट की।
लाइट चली जाती है।
हाँ, लाइट चली जाती बार बार, इसलिए पूरा काम कर भी नहीं सकते, तो धूपकाले में पानी भी नहीं रहता ज़्यादा, तो इसलिए दूसरा कोई उत्पन्न ले भी नहीं सकते।
तो अब की ये बताओ, चुनाव का क्या माहौल है, किसान क्या देख रहा है?
किसान देख ला देख रहा है किसान का भला हो, ऐसे हिसाब से किसान चल रहा है।
हम्म।
बीजेपी ने आज तक हमारे को दिया कुछ नहीं, सिर्फ वादे दिए, पूरे कुछ भी नहीं किए।
हम्म।
अभी जैसे उन्होंने लाड़की बहन दे दी हमारे यहाँ पे Maharashtra में, तो लाड़की बहन दे दी, इधर तेल का भाव बढ़ा दिया, वो स्टैम्प ड्यूटी बढ़ा दी और सब महंगाई बढ़ा दी, बढ़ा दी।
हम्म। हम्म। महंगाई बढ़ा दी, आप बताएं भैया, आप भी इसी खेती में काम करते हो? थोड़ा आगे आइए। क्या नाम हुआ आपका?
संदीप भाटी।
क्या करते हैं?
खेती करते सर जी। हम्म।
कैसा चल रहा है अभी खेती वेती का काम?
खेती का तो सबसे बुरा हालत है इस साल। जो कपास को लागत लग रही है उस हिसाब से कुछ हो ही नहीं रहा, उत्पादन उस हिसाब से हो ही नहीं रहा, तो किसान आत्महत्या नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। पहली बात तो ये कि पैसे बाहर से निकाल के, प्राइवेट साहूकार रहो या फिर बैंक से निकाल के खेती को लगाते हम लोग, और उस हिसाब से बात की तो दो दो हज़ार दस में ये बीजेपी सरकार से पहले जो खाद के भाव थे पाँच सौ रुपये, छः चार सौ रुपये थैली थी, आज वो पंद्रह सौ रुपये से लेना पड़ रहा। और उसी से, वो टाइम पे कपास का रेट सात आठ हज़ार रुपये था। ये दस साल में कपास का रेट वहीं पे है, लेकिन जो मजदूरी बढ़ गई है, खाद की थैली अभी पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये में हमें लेनी पड़ रही है। ये सब खर्चा जो हो रहा खेती पे वो सबसे ज़्यादा हो रहा, और उसमें भी फिर खेत किसानों के लिए शादी आती, बच्चों की पढ़ाई आती, ये सब खर्चा नहीं हो रहा। इस वजह से किसान आत्महत्या के लिए प्रवृत्त हो रहे हैं।
मतलब पूरा नहीं पड़ रहा किसानों को, सरकार क्या मदद करती है आपकी?
नहीं पड़ रहा सर जी।
सरकार ने तो कहा था एमएसपी देंगे और सोयाबीन का, कपास का सही दाम देंगे, ऐसी बात बीजेपी की सरकार यहाँ करती थी। दस साल हो गए, क्या मिला?
एमएसपी है ना सर, साढ़े सात हज़ार रुपये कपास को एमएसपी है, खरीदी शुरू नहीं हुई। मेरे को बताओ, दिवाली दीपावली रहेंगी, अभी दीपावली में जो थोड़ा बहुत कपास घर पे निकलेगा वो बेच के हमें दीपावली मनाना पड़ेगा। और अभी तक के एमएसपी और जो सरकार की खरीद रही थी वो शुरू ही नहीं हुई सर जी। तो फिर करेंगे क्या? प्राइवेट हमें इलाज क्या है दूसरा, प्राइवेट में बेचना पड़ रहा है पाँच छः हज़ार पाँच सौ सात हज़ार के अंदर से कपास।
इन दस सालों में Maharashtra के किसानों के लिए बीजेपी ने क्या किया, अगर मैं समझना चाहूँ, और Maharashtra का किसान इस चुनाव में अब की बार क्या करेगा, तो क्या क्या बताएंगे?
सर बीजेपी ने तो कुछ भी नहीं किया, खाली खाद के रेट बढ़ाए, जिस खाद पे किसानों की सब्सिडी थी वो सब्सिडी निकाल डाले, जो पाँच सौ रुपये की थैली थी वो पंद्रह सौ रुपये में लेके गए। ये जो डिफरेंस आ रहा वो थोड़ी निकलने वाला है सर। इस हिसाब से तो फिर कपास को अभी बारह हज़ार चौदह हज़ार रुपये भाव होना था, वो कुछ भी नहीं मिल रहा।
और मिल नहीं रहा,
सात हज़ार रुपये से कपास पूराता ही नहीं सर।
तो चुनाव में फिर जाएंगे बीजेपी के साथ?
नहीं जी, बिल्कुल नहीं। अभी इस, इस बार तो Congress को ही सपोर्ट करेंगे।
हाँ, बीजेपी से उम्मीद नहीं।
नहीं नहीं नहीं, बीजेपी खाली लड़ाना जानती है, हिंदू मुस्लिम कराना जानती है, किसानों के लिए उनको कुछ लेना देना ही नहीं है। व्यापारियों की सरकार है वो। अभी तुअर निकल रहा हमारा अगले महीने में, बाहर से अठारह हज़ार टन तुअर बुला रही है, तो हमारे तुअर को कहाँ से भाव आएगा, कहाँ से भाव आएगा मेरे को बताओ।
कहाँ से, बाहर से कहाँ से आ रहा है?
म्यांमार से बुलाया है, अठारह हज़ार टन बाहर से बुला लिए तो हमारे तुअर को कहाँ से भाव आएगा फिर?
आप लोगों के दाम को नहीं मिला।
नहीं मिला। कपास के गठाने भी बाहर से बुला रहे, अगर बाहर से बुलाएंगे तो फिर हमारे इधर का कपास को कहाँ से रेट रहेगा?
मोदी जी को क्या कहेंगे? बहुत वादे किए थे आपके यहाँ पे, यवतमाल में आए भी थे, बोले थे किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी, किसान समृद्ध हो जाएगा। क्या किए वो आप लोगों के लिए?
किसानों की आय तो दुगनी नहीं हो गई, किसान खाली मरने के लिए प्रवृत्त करके गए अभी वो। किसानों के लिए कुछ भी नहीं किया मोदी जी ने, खाली राम मंदिर, हिंदू मुसलमान, इससे आगे जाके कुछ सोच भी नहीं रहे। और जो भी सोच रहे वो खाली उद्योगपति लोग और वो गुजरात के जो बड़े बड़े लोग हैं उनके लिए सोच रहे। हमारे यवतमाल में तो जो लड़के निकल रहे उनके लिए रोजगार का कुछ यही भी नहीं, एक भी कंपनी नहीं है, एक खाली रेमंड कंपनी है, वो भी बंद गिरने पे आ गई है अभी।
वही बंद होने पर आ गई, कुछ कर नहीं पाए, चलिए थोड़ा मैं आ रहा हूँ इधर बात करने को, आ रहा हूँ आ रहा हूँ।
आ गई, कुछ कर नहीं पाए सर जी।
आइए इधर देखिए, बहुत सारे जो मजदूर हैं जो ये कपास चुनने का काम करते हैं, इनसे थोड़ी बातचीत करते हैं और ये कैसे कामकाज को सरकार के देख रहे हैं ये हम समझते हैं इनसे थोड़ा। क्या नाम हुआ? एक मिनट इधर से आइए। क्या नाम हुआ आपका?
सरस्वती टेबुर।
क्या करती हैं आप?
हम खेती के काम करते हैं।
कपास चुनती हैं?
हाँ, कपास चुनते हैं, बीस रुपए किलो, दस रुपए किलो कपास है।
हाँ। मजदूरी।
मजदूरी, हाँ।
तो अभी कैसा चल रहा है, सरकार आप लोगों के लिए क्या कर रही है?
सरकार क्या करेगी, लाड़की बहन ने दिया दो जो हजार, पंद्रह सौ रुपये महीना। और महंगाई तो इतनी बढ़ गई, तेल राशन सब बढ़ गया है। डेढ़ सौ रुपये किलो तेल, चौंतीस रुपये शक्कर, और कोई क्या कुछ नहीं बढ़ गया, सब कुछ बढ़ गया।
सरकार की तरफ से मदद क्या मिलती है?
मदद तो कुछ नहीं मिलती।
किसानों को बोले थे किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी, ऐसा होगा वैसा होगा, ऐसा कुछ हुआ
नहीं नहीं ना, कुछ भी नहीं हुआ।
है?
कपास को भी भाव नहीं, छः हजार भाव है अब कपास को।
सरकार मदद नहीं कर रही?
नहीं।
तो इस चुनाव में किसकी तरफ आप जाओगे, किसको वोट करोगे?
पंजे को।
हैं?
पंजे को।
बीजेपी से क्या दिक्कत?
बीजेपी से क्या नहीं, कुछ नहीं दिक्कत, भाव ही नहीं बढ़ा रहे तो कैसे हम उनको वोट दे?
हाँ, बीजेपी भाव नहीं बढ़ा रहा?
नहीं ना, उनको ही उनके ही हाथ में सरकार है ना, माल भी हम हम निकाल के देते हैं उनको माल। हाँ, हमारे माल को भाव नहीं दे रहे तो हम क्यों वोट दें उनको, बीजेपी को?
तो बीजेपी तो पहले कहती थी कि आय दोगुनी हो जाएगी किसानों की, सोयाबीन और जैसे कपास आप चुन रही हैं, कपास का दाम की बात करते थे बढ़ा देंगे, दस साल में कितना बढ़ा दाम?
कुछ भी नहीं, एक बरस बढ़ गया तो वो भी दो तीन दिन पिछले पिछले वर्ष को दस हजार हो गए थे कपास, दस हजार के बाद आठ हजार को आ गया, इस बरस तो छः हजार ही है।
घर कैसे चलता है?
किसी को घर ये ऐसे ही रोज मजदूरी से।
चल रहा है अच्छे से?
क्या चल रहा है, कुछ बाल बच्चे को भी नहीं उड़ रहा, कुछ नहीं, खाने पीने का बस रहने का।
ऐसे ही चल रहा है।
हाँ।
ठीक है, तो ये देखिए Maharashtra के किसानों और मजदूरों के हालात हैं। आपका क्या नाम हुआ?
नर्मदा डेबूर।
कैसा चल रहा है अभी काम?
कुछ भी नहीं, ऐसा ही है, ऐसा से
है? दाम मिल रहा है कपास का?
नहीं। खेती है हमारे पास, कुछ भी कप उसको भाव नहीं मिलता है। सोयाबीन निकाला डेढ़ पोता, कुछ भी नहीं,
ऐसे ही चल रहा है।
ऐसा ही चल रहा है,
सरकार से क्या मदद मिल रही है?
कुछ भी नहीं। दो हज़ार नहीं मिलते हैं, कुछ भी नहीं।
तो बोले थे किसानों की आय दोगुनी कर देंगे, बढ़ जाएगा।
नहीं।
नहीं मिल गया तो आपकी वोट किधर रहेगा?
हम्म हम्म। पंजा।
बीजेपी नहीं चाहिए?
नहीं, हमारे को नहीं चाहिए।
क्यों नहीं चाहिए? ठीक नहीं किया।
हम्म।
चलिए, तो ये Maharashtra के हालात है और Maharashtra के और क्षेत्रों में चलेंगे और जैसे जिस जगह मैं मौजूद हूँ यहाँ पे बहुत सारे किसानों से मिलूंगा, उनसे भी बातचीत करूंगा और Maharashtra के किसानों के मुद्दे आपको समझाने की कोशिश करूंगा। और इसमें जितनी बातचीत की इससे भी आप अंदाज़ा लगाइए कि सोयाबीन का और कपास का जो भाव है वो इन लोगों को दिया नहीं जा रहा है, मजदूरी का पैसा जाता है, बिजली मिल नहीं रही है, सिंचाई भी करनी है, लागत से ज़्यादा जो है इनको हासिल नहीं हो पा रहा है, जो लागत है उससे भी घाटे में ये जा रहे हैं। ऐसे में यवतमाल के किसान आए दिन आत्महत्या करने को मजबूर हो रहे हैं। यही बात हम समझना चाहते थे, इसलिए हम खेतों में आए इस तरह से और समझने की कोशिश कर रहे थे कि किसानों के क्या मुद्दे हैं। किसानों ने अपनी अपनी बातें बताई और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बीजेपी की सरकार ने किस तरह से इन किसानों को जो है ठगने का काम किया। दस साल पहले बोले थे कि खेती किसानी में सब कुछ अच्छा रहेगा, सबकी आय दोगुनी हो जाएगी। किसान किस तरह के हालात में जीने को मजबूर है, आप इस रिपोर्ट के माध्यम से अंदाज़ा Maharashtra में लगा सकते हैं।